नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा dishaa academy के इस प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों को मालूम ही है कि टारगेट एंड टेस्ट सीरीज़ हमारी चल रही है। डे सिक्स का टारगेट आज मैं आप लोगों को देने वाला हूं। टारगेट में आपको मध्य प्रदेश और भारत का भूगोल टारगेट में अभी दिया जा रहा है। जब ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद दूसरे टारगेट्स हमारे डिसाइड होंगे। तो आज का जो टारगेट है, जैसा कि मैं हमेशा करता हूँ, पहले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप लोगों को बताता हूँ कि कितने पूछे गए हैं, कितने नहीं पूछे गए हैं। तो मध्य प्रदेश में वन तथा वन्य जीव अभ्यारण्य ये हमारा टॉपिक है, और भारत में मृदा, भारत की मृदा ये हमारा टॉपिक है। तो देखिए, इसमें आप लोग अगर देखेंगे तो 2018 में एक क्वेश्चन, 15 में दो क्वेश्चन, 14 में दो क्वेश्चन और 20 में कितने क्वेश्चन आए हैं इसका पता आपको लगाना है, ठीक है। और यहीं अगर मैं बात करूं इस टॉपिक की तो 2014, 15 और 16 तक यहाँ से क्वेश्चन आए हैं, फिर उसके बाद प्री में क्वेश्चन नहीं आए हैं। लेकिन अगर आप देखें तो 2015, 16, 17, 18, 19 लगातार यहाँ से 100 और 300 वर्ड में क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है हमारा, ये मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला है, जनवरी प्लस फरवरी तक हमें paper one and paper two complete करना है। तो उस हिसाब से हमारी ये सीरीज़ चल रही है, क्योंकि मेंस के हिसाब से इंपॉर्टेंट है तो ये तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही, ठीक है। तो अब इसमें पढ़ना क्या-क्या है एक्चुअल में, वो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। तो देखिए, भारत में, सॉरी, मध्य प्रदेश में वन तथा वन्य जीव अभ्यारण्य की अगर हम बात करें तो आपको क्या देखना है, पहले वनों में, भारत में वन, जब वन आप देखेंगे तो वनों का भौगोलिक क्षेत्र आप देखेंगे, ठीक है। फिर भौगोलिक क्षेत्र जब देखेंगे तो भौगोलिक वर्गीकरण भी उसमें आपको देखने को मिलेगा। फिर वन संपदा के बारे में आप पढ़ेंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश में राज्य की वन नीति जो 2005 आई है उसके बारे में आपको पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। और वन्य जीव अभ्यारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यान, तो कितने राष्ट्रीय उद्यान है और कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, वो सारी डिटेलिंग आप लोगों को देखनी है। तो वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित एक बहुत ही अच्छा मैंने वीडियो मेंस के प्रोस्पेक्टिव से बनाया था, यहाँ पर आई बटन पे मैं उसको टैग कर दूंगा तो आप लोग जाके उसको देख सकते हैं। वहीं अगर मैं आप लोगों से बात करूं भारत के भूगोल की, तो भारत के भूगोल की जब मैं आपसे बात करूंगा तो यहाँ पर आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है वो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। देखिए, भारत के भूगोल में जब हम मृदा वाला टॉपिक पढ़ेंगे तो इसमें आपको मृदा के भौतिक, रासायनिक एवं जैविक गुण, मतलब मृदा के तीनों गुणों के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। साथ ही साथ मृदा की निर्माण प्रक्रिया, कि उसके निर्माण कैसे होता है, ठीक है, निर्माण प्रक्रिया, प्रक्रिया के बारे में आप पढ़ेंगे। उसके बाद अगर मैं देखूं तो निर्माण के बाद क्या रह जाता है हमारा, मृदा संगठन एवं उसके प्रकार, तो मृदा के प्रकारों के बारे में आपको देखना कितने प्रकार की मृदा होती हैं, ठीक है। मृदा क्षरण से समस्याएं क्या-क्या आ सकती हैं, समस्याओं के बारे में आप लोगों को समस्याएं यहाँ पर आपको देखनी है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं देखूं तो जब आप भारत की मृदा देख ही लेंगे तो साथ ही साथ छोटा छोटा टॉपिक रहेगा आपका एमपी की प्रमुख मृदा है, है ना। एमपी की प्रमुख मृदा के बारे में आप पढ़ लीजिए, मध्य प्रदेश की मृदाओं के बारे में, मध्य प्रदेश में मृदा संरक्षण के लिए क्या-क्या किया जा रहा है वो भी आप लोगों को देख लेना है, और मृदा संरक्षण का कार्य कौन से क्षेत्र में सबसे ज़्यादा चल रहा है वो भी आप लोगों को साथ ही साथ देख लेना है। तो ये कुछ बातें थी जो आपके दोनों टॉपिक से रिलेटेड थी, तो उसके बारे में मैंने आप लोगों को समझा दिया है। देखिए टॉपिक पढ़ना एक अलग बात है, टॉपिक को किस किस एंगल से आपको देख के पढ़ना है वो एक अलग बात होती है। दोस्तों देखिए वीडियो अगर अच्छी लगी है तो आप लोगों को वीडियो को लाइक करना है। लाइक है ट्वेंटी लाइक्स का टारगेट है, लेकिन ये जो लाइक की जो प्रक्रिया है ना ये इतनी स्लो चल रही है कि बारह से आगे बढ़ ही नहीं रही है। अगर मैं व्यूज़ की बात करूँ तो साठ से सत्तर व्यू आराम से जा रहे हैं, लेकिन आप लोगों से बीस लाइक नहीं हो रहे हैं। बीस लाइक, सत्तर लोग वीडियो देख रहे हैं लेकिन बीस लाइक नहीं कर पा रहे हैं, तो ये शर्म की बात है, ठीक है। अगर वीडियो पसंद नहीं आती है तो आप बाकायदा डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको क्यों बेकार लगी। वीडियो को अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, इसे अन्य स्टडी ग्रुप्स में शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और नोटिफिकेशन में ऑल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि सारे नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सकें। बात करूंगा मेरे टेलीग्राम ग्रुप की, तो टेलीग्राम ग्रुप हमारा है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अगर आप लोग देखें आज ही अभी तक बीस क्वेश्चन डाले जा चुके हैं और तीस क्वेश्चन और डलने हैं। इन बीस क्वेश्चंस में हमने करंट अफेयर्स के क्वेश्चन डाले हैं और पॉलिटी के क्वेश्चन डाले हैं, जिसमें मूल अधिकार के क्वेश्चन आप लोगों के मैंने डाल दिए हैं, आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, ज़्यादातर ऐसा होता है कि मैं आप लोगों से कनेक्ट नहीं हो पाता हूँ हर बार वीडियो के माध्यम से, लेकिन मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे मैं बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं छोटी-छोटी जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके point, exam point of view से, वो शेयर करता रहता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में dishaa academy के instagram channel की लिंक है, उसको भी फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पर मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि क्या पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, लेकिन मैं उन चीज़ों को किस तरीके से तैयार करता हूँ वो मेरा STUDY VLOG का CHANNEL है। आज से वहाँ पर STUDY VLOGS रेगुलर बेसिस पे आने लगेंगे, तो आप उसको फॉलो ज़रूर करिए। वहाँ पर मैं किस तरीके, किस तरीके से पढ़ता हूँ वो सारी डिटेल्स आप लोगों को मैं वहाँ पर बताऊँगा, ठीक है। अगर आप लोगों के कोई सुझाव हैं जो आप मुझे देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में सुझाव बिल्कुल भी बिल्कुल दीजिए। आपके कमेंट बॉक्स के लिए कमेंट है, कमेंट बॉक्स के लिए ही वो बना हुआ है, वहाँ पर आप कमेंट कीजिए, अपने सुझाव दीजिए। अगर आपको कोई चीज़ अच्छी लगती है तो अप्रिशिएट कीजिए, और आपको लगता है कोई चीज़ और इसमें ऐड करनी चाहिए तो वो भी बताइए, और वीडियो अगर अच्छी नहीं लगती है तो वो भी मुझे बताइए कि क्यों आपको वीडियो अच्छी नहीं लग रही है, ताकि मैं अपने आप में सुधार कर पाऊँ। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ मैं राहुल शर्मा आप लोगों से विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।